आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे जनवरी 31 को NIFTY में क्या हुआ। आज बुल्स का पलड़ा भारी था। बैल के पास अभी कितना बल और बाकी है? क्या ये 17,500 को क्रॉस कर सकता है? फरवरी एक सबसे इंपॉर्टेंट दिन रहेगा इस करंट ईयर का। बजट का दिन है, थोड़ा सावधान रहिए, एक्सपोजर अपना कम कीजिएगा क्योंकि पता नहीं लगता ऊँट किस करवट बैठे। अगर आपके फेवर में बैठा आपने लॉन्ग किया हुआ है तो हो सकता है आपको बहुत बढ़िया फायदा मिले, बट अगर मार्केट में कोई अच्छी खबर नहीं आई तो हो सकता है नीचे की तरफ को जाना शुरू कर दे। सबसे पहला आज का मार्केट बुल फेज के लिए सबसे बड़ा दिग्गज है रिलायंस इंडस्ट्रीज और बहुत ही पॉजिटिव तरह से ट्रेडिंग हुई है आज इसमें। आइए चलकर सबसे पहले NIFTY का हम देखते हैं। तो NIFTY में काफी अच्छा मोमेंटम रहा। आज सुबह का जो लो बना था 17,280 के आसपास, उसी के नीचे नहीं तोड़ पाया और हाई में 17,400 के आसपास। तो 120 पॉइंट की सारे दिन भर एक्टिविटी करता रहा। बट अच्छी बात यह है कि आज ब्रॉडर पॉजिटिव नेटवर्क था। देखिए 44 एडवांस गए हैं, जहाँ पे डिक्लाइन सिर्फ 6 स्टॉक का आया है। तो ये ब्रॉडर मार्केट आज बहुत पॉजिटिव था, जिसकी वजह से मार्केट ने काफी अच्छी एक्टिविटी दिखाई है। अब रिलायंस का अगर देखें तो NIFTY का देखिए आज दिन भर कारोबार एक रेंज बाउंड में रहा। यहाँ से देखेंगे तो ये नीचे आया, फिर ये ऊपर जाने की कोशिश, फिर नीचे, फिर नीचे। तो ये जो दो चार्ट अब बन चुके हैं आपके लिए NIFTY में, इनको जरा अपने चार्ट पर मार्क करके रखिएगा। आज का अपर लेवल थोड़ा सा रेजिस्टेंस किया। रिलायंस ने भी वही कारोबार किया, मॉर्निंग में गैप अप खुला और टेरिटरी अप गया और उसके बाद में इसने थोड़ा सा रिट्रेस किया, क्योंकि मार्केट ज्यादा पार्टिसिपेंट्स एक्टिव नहीं रहते हैं, स्पेशली बड़े इवेंट के टाइम पर, जैसे आपका बजट का डे है। तो थोड़ा सा अपनी पोजीशन को कम रखिए, कैश में बढ़िया रहेगा अगर आपके पास थोड़ा कैश है अपने पोर्टफोलियो में। अगर किसी वजह से नीजर्क रिएक्शन आता है तो कम दामों पर माल उठा सकते हो। अब अगर आगे बात करें दूसरा स्टॉक जो है, सबसे इंपॉर्टेंट बात है, टाटा मोटर्स ने फिर से पॉजिटिव ग्रोथ दिखा दी है। और देखिए ये 500 जो इसका लेवल है यहां पर, अब लग रहा है कि एक तरह से इसने इसको रिक्लेम कर दिया है और फिर से स्ट्रॉन्ग मोमेंटम के साथ बढ़ा है। कल 500 के नीचे बंद था, आज 500 का सपोर्ट लिया है कई बार और यहां से ऊपर गया है। वॉल्यूम के साथ बढ़ना टाटा मोटर्स का और 500 के ऊपर रहना, ये क्लियर इंडिकेट कर रहा है कि एफआईआई ने यहां पर खरीदारी शुरू कर दी है इस स्टॉक में। तो ये पॉजिटिव मोमेंटम का दूसरा कारण है, इस बात को आप समझ के रखिए। FII are now back in the game.
दूसरा, आईटी के सेक्टर के स्टॉक्स फिर से बाउंस बैक दिखाया है, तो ये दूसरा प्रूफ है जिसमें आईटी के स्टॉक्स, अगर आप टीसीएस की बात करें एक दशमलव दो प्रतिशत चढ़ा है, इंफोसिस दो दशमलव नौ प्रतिशत ऑलमोस्ट तीन प्रतिशत चढ़ा है, और विप्रो को देखें तो विप्रो यहां पर करीब करीब तीन दशमलव सात, ये तीनों स्टॉक काफी तगड़े गिरे थे, इंफोसिस, विप्रो और एचसीएल टेक, आज तीनों में काफी अच्छी खरीदारी देखी गई है। वॉल्यूम के साथ ऊपर बढ़ना यहां पर इंडिकेट करता है कि पॉजिटिव मोमेंटम चल सकता है मार्केट में अभी। ओवरऑल हमारा व्यू पॉजिटिव बन रहा है। बैंकिंग सेक्टर स्टॉक ने भी बहुत पॉजिटिव व्यू दिखाया है। अगर आज का बैंकिंग सेक्टर का देखें तो bank NIFTY बैंक जो है पॉइंट सेवन सिक्स, एक बार तो लग रहा था कि शायद मार्केट नीचे गिरेगा, क्योंकि bank NIFTY ने यहां से देखिए इसको फिर से कल का क्लोजिंग के आसपास आ गया, पर फिर शाम को जाते जाते इसने अच्छा मोमेंटम रखा, जो कि हमारे हिसाब से एक सही ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी है इनके लिए। अब कौन से बैंक अच्छे रहे, कौन से बैंक नेगेटिव? एचडीएफसी बैंक ने फिर से लीड पोजीशन बनाई है 1.5%, but twin Kotak bank and IndusInd bank ये रेस्पेक्टिवली दो प्रतिशत और तीन दशमलव पांच प्रतिशत गिरे हैं, जो कि अच्छी बात नहीं है। यहां पर एक नेगेटिव टेरिटरी में जाना इन दोनों बैंक का, ये समझ में नहीं आया, क्योंकि एफआईआई एक तरफ आपका टाटा मोटर्स और आईटी खरीद रहे हैं और दूसरी तरफ यहां पर बैंक्स को शॉर्ट कर रहे हैं, तो एफआईआई के दिमाग में क्या चल रहा है ये अभी क्लियर नहीं हो पाया है आज की तारीख से। हो सकता है बजट में आईटी के लिए कुछ अच्छा रहे और यहां पर बैंकिंग सेक्टर को थोड़ा सा झटका लग सके, तो थोड़ा संभल के रहिएगा, बजट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब इंटरनेशनल मार्केट जो गिरावट आ रही थी वो थोड़ी सी रुक गई है यहां पर। देखिए चौदह हजार के नीचे कई बार गया और यहां पर तेरह हजार आठ सौ, तेरह हजार छह सौ के बीच में बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लिया है इसने कई बार। अगर आप देखें तो ये जो तेरह हजार आठ सौ और तेरह हजार छह सौ का लेवल है पिछले पांच दिनों से कई बार सपोर्ट लेके गया है, तो लग रहा है कि नियर टर्म का ये बेस बन चुका है नैस्डैक में, और आज भी ये फिर से कोशिश करेगा कि यहां पर चौदह हजार छह सौ का लेवल क्रॉस करने की कोशिश करे। अभी, अभी का फ्यूचर चौदह हजार पांच सौ के आसपास ट्रेड कर रहा है, plus point four two percent up movement के साथ में। जेरोम पॉवेल जी ने क्लियर कर दिया है छह हफ्ते में इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा यूएस में, तो उसका बात समझिए ये, ये एक नेगेटिव इंपैक्ट रहेगा स्टॉक मार्केट के लिए, क्योंकि अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ाएंगे तो लोग बाग स्टॉक मार्केट से पैसा निकाल के गवर्नमेंट के बॉन्ड्स में लगाना पसंद करेंगे सेफ हेवन की तरह से। तो ये इंडियन स्टॉक मार्केट पर भी इसका इंपैक्ट आएगा। अब हमारा भी बजट आ रहा है, देखिए निर्मला सीतारमन जी कल बजट को प्रस्तुत करेंगी और आप अपना सारा टाइम ध्यान से सुनिएगा किस किस सेक्टर में अच्छा रहेगा। अगर हमें दो सेक्टर पिक करने हैं, सिर्फ दो सेक्टर की बात करेंगे, एक तो रेलवे सेक्टर और दूसरा इंफ्रास्ट्रक्चर। इन दोनों में काफी अच्छी उम्मीद रहेगी, तकड़ा उछाल आने की उम्मीद है। और साथ-साथ में ये इंश्योरेंस में थोड़ा टैक्स रिबेट और लिमिट को अप करने की बात कर रहे हैं, जो वो सेक्टर भी अच्छे रहेंगे हमारे अनुमान के मुताबिक। पर क्या सेक्टर होंगे जिसमें थोड़ा सा नेगेटिव व्यू रहेगा? शायद स्टॉक मार्केट के लिए जो ट्रेडिंग कंपनीज हैं या जो इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए थोड़ा सा जो उनका एक्सपेक्टेशन है टैक्स कम करना, एसटीटी कम करना, वो नहीं आया, तो ये यहां पर कोहराम मच सकता है स्टॉक मार्केट में। तो थोड़ा सावधान रहिए। निर्मला सीतारमन जी किस तरह से अपनी स्पीच को डिलीवर करती हैं कल और क्या-क्या उनका इंप्लीकेशन होगा स्टॉक मार्केट पर, उसके लिए हमारे चैनल पर ट्यून रहिए, हम पूरी डिटेल के साथ आपको बताएंगे। Please consult your financial adviser before investing and trading. अब NIFTY में क्या यहां से ऊपर जाएगा? एक सिंपल क्वेश्चन है, हमें तो सिंपल बात करनी है भाई, हम फ्यूचर ऑप्शन में काम करते हैं, तो हम क्या तेजी का रुख खेलें कि यहां से मंदे का रुख आएगा अभी? तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है जो कई पैरामीटर के बेसिस पर आंसर किया जा सकता है। आइए जरा चलकर देखते हैं, अगर ऊपर जाना शुरू हुआ तो कहां तक जा सकता है, क्योंकि अभी के लिए लग रहा है कि थोड़ा सा एफआईआई की बाइंग चल रही है जो वो पॉजिटिव मोमेंटम रखेगा। अगर आप डॉलर रुपी का भी देखें तो आज का डॉलर रुपी का भाव चौहत्तर रुपए सत्तर पैसे के आसपास चल रहा है, जो कि इसका जो हाई बना है पिछहत्तर रुपए पचास पैसे तक, वहां से अब थोड़ा सा ट्रेंड नीचे को आ रहा है। तो यहां पर लग रहा है कि एफआईआई इतनी ज्यादा बिकवाली नहीं कर रहे हैं रुपए के लिए, अपना डॉलर को नहीं खरीद रहे हैं आज एटलीस्ट। एफआईआई ने एक बार तो ब्रेक कर दिया है सपोर्ट। अगर बजट में कोई अच्छी पॉजिटिव न्यूज नहीं आई इन्वेस्टर कंपनी के लिए तो एफआईआई के पास बहुत बड़ा असला इकट्ठा हो चुका है और ये फिर से नया सपोर्ट को ब्रेक कर सकते हैं यहां से, तो इसको थोड़ा संभल के रहिएगा। एफआईआई का बहुत इंपॉर्टेंट डाटा है। जो हमारे पास 28 तारीख का डाटा है एक्सचेंज की तरफ से, उसमें 5000 करोड़ की सेलिंग की थी 28 तारीख को भी। आज की सेलिंग की तो है बट शायद कम की होगी और बाद में सेकंड हाफ में काफी अच्छी बाइंग करके जा रहे हैं एफआईआई। तो लग रहा है कि कुछ उम्मीद की जा रही है निर्मला सीतारमन जी से, जो हमारी माननीय यहां पर वित्त मंत्री हैं, तो वो कुछ करें तो स्टॉक मार्केट में अच्छा रहेगा। अगर किसी वजह से स्टॉक मार्केट के लिए पॉजिटिव न्यूज नहीं आती है और नेगेटिव आती है तो ध्यान रखिए, हम कई बार से बोल रहे हैं weak hands might get squeezed, और हो सकता है कि काफी तकड़ा झटका लगे बैंक में। दोस्तों हमने 60 डे चैलेंज किया था और अभी तक 1 लाख से ज्यादा प्रॉफिट आ चुका है। अभी तो 30 दिन हुए हैं, बाकी 30 दिन रहेंगे, तो उसका हम आपको विल कीप ऑन पोस्टेड। हमारे डिटेल वीडियो बनाया, चाहे तो आप उसको देख सकते हैं। हमारा 50% का टारगेट ऑलरेडी अचीव हो गया है। आज जनवरी का अंत, अंत भी है तो ऑलमोस्ट आधा दिन भी पूरा हो गया है, आधा समय पूरा हो गया इसका, और हमारा आधा ऑब्जेक्टिव भी अचीव हो गया है। एसजीएक्स NIFTY अभी यहां पर 17,332 के आसपास ट्रेड कर रहा है, जो कि एक सौ दो सौ पॉइंट के आसपास ऊपर कर रहा है। अब जरा चलकर NIFTY का टेक्निकल एनालिसिस देखते हैं। सबसे पहले उसमें क्या लग रहा है हमें NIFTY के साथ में। तो NIFTY का अगर हम आज का ट्रेंड देखें तो ये दो लेवल आप अपने चार्ट पर इनको जरूर मार्क करके रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट बन गए हैं कल बजट के लिए, इनको ध्यान रखिएगा। आज का जो लो बना है के आसपास, और जो आज का हाई बना है यहां पर दो बार तीन बार इसने टच किया है 17,410। तो ये दोनों लेवल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। स्पॉट के लेवल ध्यान रखिए, अगर मार्केट में ये 15 मिनट के कैंडल पर इसके ऊपर सस्टेन करता है तो मार्केट यहां पर थम्स अप दे रहा है बजट को, और अगर किसी वजह से बजट के दौरान या बजट के बाद ये 17,265 के लेवल को 15 मिनट के कैंडल पर नीचे की तरफ को प्रेशर लगाता है तो यहां पर मार्केट हो सकता है नीचे की तरफ को जाए। तो दोनों लेवल आपके लिए एक रणनीति की तरह से काम करेंगे। I hope आपको ये चीज समझ में आ रही है, आप इसको सीख पा रहे हैं। और जैसे अगर ब्रॉडर व्यू देखें तो हमने बताया था 17,000 का लेवल एक काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह से काम कर रहा है, और यहां पर जो हमने पहले भी आपको बताया था 17,380, आज भी वहीं से थोड़ा सा रिवर्स ट्रेंड बनाया है। कल का जो हाई था उसी के आसपास से जाकर फिर नीचे को आ गया है मार्केट में। तो अपनी पोजीशन थोड़ा संभल के काम कीजिएगा। बुलिंजर बैंड से काफी अच्छा बाउंस दिखाया है। देखिए बैंड के नीचे के हिस्से से ये जो ओवरसोल्ड जोन में आ गया था, यहां से इसने बंद दिखाया है, और जो बुलिंजर बैंड को अगर फॉलो करें तो 17,760 का सबसे पहला टारगेट हो सकता है यहां पर, अगर ये ऊपर जाने लगे तो थोड़ा सा ये अपने चार्ट पर इस टारगेट को भी मार्क रखिए बुलिंजर बैंड के साथ में, ये यहां पर है। और अगर सुपर ट्रेंड को देखें तो 17,980 का लेवल है जो एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस प्रदान करेगा। तो ऊपर जाते हुए बुल्स के लिए काफी रेजिस्टेंस का प्रेशर रख सकता है यहां पर, अनलेस अंटिल निर्मला सीतारमन जी कुछ एकदम मैजिक कर दें बजट में और यहां पर कुछ टैक्स वगैरह कम कर दें, जो आपके लिए अच्छी खबर रहेगी बैंकिंग सेक्टर में। यहां पर आरएसआई को अगर देखा जाए तो आरएसआई का लेवल 44 है, जो कि एक न्यूट्रल जोन कहलाएंगे। तो बजट में हम न्यूट्रल जा रहे हैं, ना ओवरबोर्ड जोन में है ना ओवरसोल्ड जोन में है, तो इस बात को भी आप अपने चार्ट पर मार्क करके रखिए। आइए जरा चलकर अब देखते हैं ऑप्शन चेन का एनालिसिस, क्या होंगे की लेवल्स देखने के लिए ऑप्शन चेन में बजट से पहले। तो देखिए वीकली ऑप्शन चेन को आपके लिए खोल रहे हैं यहां पर। सबसे पहले अगर हम देखें सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट कहां पर है, तो जो सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट है वो है 1 लाख के आसपास, करीब करीब 18,000 का। तो इस हफ्ते की जो बजट में अगर ज्यादा भी पॉजिटिव आया तो 18,000 की ब्रॉडर रेंज है, इसके ऊपर नहीं जा सकता है। अगर नीचे को देखें तो 17,000 की एक अच्छी सपोर्ट लग रही है यहां पर NIFTY के लिए। इसमें करीब करीब 50 लाख के ओपन इंटरेस्ट यहां पर 50,000 के ओपन इंटरेस्ट खुले हुए हैं। बट हम शॉर्ट टर्म की रेंज अगर आपको बात करें तो 17,200 पर ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लग रहा है NIFTY का, तो ये 17,200 बहुत सही सपोर्ट रहेगा और 17,500 पर एक सही रेजिस्टेंस रहेगा। तो कल की ब्रॉड रेंज का अगर कोई ना पॉजिटिव ना नेगेटिव मोमेंटम आता है तो इस ब्रॉड रेंज में काम करना चाहिए 17,200 से लेकर 17,500 के बीच में। तो कोई चाहे तो शॉर्ट टर्म के लिए नीचे के लेवल पर आए तो खरीद लीजिए, ऊपर के लेवल पर आए तो बेच दीजिए। बट अगर आप ब्रॉडर रेंज देखें, मार्केट की वजह से समझिएगा क्या हो रहा है मार्केट में, बजट में क्या स्पीच चल रही है, और अगर ब्रॉडर रेंज देखें तो 17,000 से लेकर 18,000 की रेंज रहेगी, जो आज की ऑप्शन चेन डाटा के बेसिस पर इसमें बताया जा रहा है यहां पर। तो ये हमारे हिसाब से weak hands might get squeeze, जैसा हम बोल रहे हैं, margin calls might get triggered by the brokers. और यहां पर what are smart players doing, smart players ने अपनी पोजीशन को लाइट रखी है। We also have more cash than our trading positions in our any direction. अगर हम फरवरी एक का ट्रेड प्लान की बात करें, मार्केट अभी भी नेगेटिव बायस है। हिंदुस्तान में कोरोना केसेस अभी भी बढ़ रहे हैं और ये जो कोरोना के नए नए वर्जन आ रहे हैं ये थोड़ा सा स्टेबिलिटी नहीं ला रहे हैं यहाँ पर मार्केट के हिसाब से। अब ओवरबोर्ड जोन से गिरकर ये वापस अपने न्यूट्रल जोन में आ गया है। क्या हमारी पोजीशन है? पेड मेंबर्स को हमने ऑलरेडी पोजीशन बता चुके हैं, कुछ पोजीशन लेके जा रहे हैं, हल्की सी पोजीशन बट रिस्क के हिसाब से। और क्या हमारी स्पेसिफिक स्ट्रेटजी है वो सारी अगर आपको जाननी है तो हमारे एडवांस लेवल की आप पेड मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर किसी स्टॉक का शॉर्ट टर्म का बाइंग लेवल जानना है, शॉर्ट टर्म के टारगेट या फिर लॉन्ग टर्म के टारगेट जानना है तो हमें पेड मेंबर बनिए। फिफ्टी नाइन रुपीज के महज चार्जेस हैं केवल, और आपको सारे पुराने वीडियो के एक्सेस मिल जाएंगे और उसमें आपको कोई स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछना है तो वो भी आप पूछ सकते हैं। अब अगर हम बात करें, आप हम फरवरी में काफी लोगों का रिक्वेस्ट आ रहा था ट्रेडिंग कराइए, ट्रेडिंग कोर्स कराइए सर, तो ट्रेनिंग कोर्स हमने शुरू कर दिया है। फरवरी में रजिस्ट्रेशन ओपन है, आप चाहें तो उसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। आपके गूगल प्रोफाइल के अकॉर्डिंगली हमारे चैनल के 4000 वीडियो में से आपके लिए ये वीडियो प्रस्तुत है चार, आप चाहें तो देख सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।